टीवी की ड्रामा क्वीन कही जाने वाली राखी सावन्त इन दिनों मुश्किल वक्त से गुजर रही है बीते दिनों हालाद बिगरने पर उन्हें मुंबई के हॉस्पिटल में एमिर्जन्सी में एडमिट किया गया जिसके बाद पता चला कि राखी को गर्बाशय में ट्यूमर है और उस ट्यूमर को सरजरी करके निकालना पड़ेगा वहीं राखी सावन्त की सरजरी कम्प्लीट हो गई राखी की सरजरी के लिए खुद बॉलिवोड के भाई जान सल्मान खान ने डॉक्टर्स की टीम भेजी और साथ ही साथ राखी को फाइनांशियल मदद भी प्रोवाइड की इसके बाद खबरे सामने आई कि राखी का ओपरेशन सक्सेस्पुल हो गया है लेकिन अब राखी सावंत के शुब चिंतक उनके फैंस ये सवाल कर रहे हैं कि राखी को क्या डिस्चार्ज मिल गया क्या राखी अपने घर वापिस लौड गई है तो बता दें कि राखी अभी अस्पताल में ही है हाला कि राखी बात कर पा रही है अपना फोन इस्तमाल कर रही है राखी सावंत फिलहाल लिक्विट डाइट पर है लेकिन राखी को डिस्चार्ज नहीं मिला है कुछ दिनों तक राखी सावंत डाक्टर्स की अब्जवेशन में रहेगी इसके बाद अदाकारा को डिस्चार्ज मिल जाएगा इसके बाद राखी थोड़े समय का बेड रेस्ट कर अपनी लाइफ को उसी तरीके से जीने लगेगी जैसे वो जीती है जी हाँ वही पुरानी वाली राखी सावंत वापिस आ जाएंगी दोहरादे की फिलहाल अक्टर्स डाक्टर्स की अब्जवेशन में है और इसके बाद उन्हें कुछ दिनों का बेड रेस्ट करना है रही बात ट्यूमर की तो ट्यूमर का खत्रा राखी के सिर से टेल चुका है पाइनल काट न्यूस टेस्क